हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि संभावना व्यक्त किया जा रहा है कि एलेवेंथ JPSC का एडवर्टीज़मेंट आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिल सकता है, तो बेहतर होगा कि जो आपका प्रिपरेशन है वो पूरी तरह से अब डायरेक्टेड हो जाना चाहिए एलेवेंथ JPSC की तरफ, अगर आप सिविल सर्विसेज को टारगेट कर रहे हैं तो, ठीक है। और इस सेशन में थोड़ा सा बात करेंगे सेवन्थ टू टेंथ JPSC मेंस के पेपर के बारे में। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल देखकर समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा उस पर मैं अपने थॉट्स आपके साथ शेयर करूंगा कि मुझे कैसा लगा पेपर या फिर क्या कुछ था वहाँ पर। तो ये जो है आप ही के कमेंट्स से इंस्पायर्ड है ये वाला जो वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ, ठीक है। और इसके बाद आने वाले समय में हम लोग एलेवेंथ JPSC के बारे में ही सिर्फ बात करेंगे। वहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम लोग स्ट्रेटजी को लेकर, और जो भी आपके मन में डाउट्स है, किसी भी तरह का डाउट्स हो, चाहे वो प्रिपरेशन स्ट्रेटजी को लेकर हो, है ना, टाइम मैनेजमेंट को लेकर हो, पीटी या मेंस का तैयारी करें उसको लेकर के हो, या फिर बुक लिस्ट को लेकर के हो, सोर्सेज को लेकर के हो, एनीथिंग जो कि एक एस्पिरेंट के मन में सवाल उठ सकता है, उन सबको मैंने कंपाइल किया है, आपको उन सब का जवाब मिल जाएगा नेक्स्ट वन वीक के अंदर, ठीक है। आप लोगों के लिए मैंने वो सारा वीडियोस जो बनाया है वो क्यूरेटेड है कि आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाए वहाँ से, ठीक है। एलेवेंथ JPSC प्रिपरेशन में जो यूज़फुल होगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो उन वीडियोस पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और लास्ट में अपनी बातों को मैं बताने के बाद कोशिश करूँगा कि उनको मैं ऑर्गेनाइज़ करके आपके सवालों को अगेन एक डाउट क्लियरेंस आपका कर दूँ एक सेपरेट वीडियो से, ठीक है। तो ये तो हो गया आने वाले एग्ज़ाम के बारे में बात। तो सेवेंथ JPSC से रिलेटेड इस वीडियो को लास्ट ही सेशन समझिए। दो चीज़ और रह गया है यहाँ पर डिस्कस करने के लिए, उसको मैं over a period of time कर दूंगा। पहला तो कि लैंग्वेज पेपर मैंने डिस्कस नहीं किया है वहाँ पर, सिर्फ जीएस पेपर ही डिस्कस किया। तो चारों जीएस पेपर डिस्कस किया हुआ है, अगर आप नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं। और वहाँ पर हमारा इंग्लिश लैंग्वेज था तो वही मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है, आने वाले टाइम में कर दूँगा किसी दिन। और प्लस एक सिक्स्थ JPSC का जो हमारा इंटरव्यू का एक्सपीरियंस था वो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर दूंगा, ठीक है, ताकि आप लोगों को थोड़ा आइडिया लग जाए इंटरव्यू जो भी इस बार अपीयर होंगे उनको, ठीक है। तो हालांकि आप लोग देखे होंगे कई सारा इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस, तो I do not know कि कितना हेल्पफुल होगा, लेकिन ठीक है, शेयर कर दूंगा क्योंकि आप लोग रिक्वेस्ट किए हैं। तो ये दो चीज़ जो है मैं कर दूंगा। सातवीं JPSC का हमारा इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का मेंस पेपर डिस्कस कर दूंगा और आपको छठा JPSC का इंटरव्यू का डिस्कस कर दूंगा कि क्या कुछ वहाँ पर कैसे हुआ था। तो ये दो चीज़ होगा जो रिलेटेड होगा किसी न किसी तरह से सातवीं JPSC से, वरना इसको अब आप लास्ट ही सेशन समझिए। कल से कुछ ना कुछ एलेवेंथ JPSC से संबंधित ही बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत जल्द आ जाएगा तो फिर आपको क्लैरिटी रहना चाहिए, वहाँ पर कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहना चाहिए। आप प्रिपरे प्रिपरेशन के जो मॉड में आने वाले हैं ज़ोर शोर से, उसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, सारा कुछ क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो फटाफट दो दो मिनट बात कर लेते हैं साथ में JPSC के पेपर के बारे में एज you requested. तो देखिए, पेपर ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछेंगे कि पेपर कैसा था, तो पेपर जो था वो उसको मैं मॉडरेट कैटेगरी में रखूँगा, ठीक है। क्वेश्चन का स्टैंडर्ड का अगर बात किया जाए तो, ठीक है, क्वेश्चन के स्टैंडर्ड का बात किया जाए तो उसको मॉडरेट कैटेगरी में रखूँगा। लेकिन जब लिखने का बारी आता है, ठीक है, तो मॉडरेट से टफ इसके बीच में कहीं लाई करता है, ठीक है, इसके बीच में कहीं लाई करता है। जो राइटिंग एक्सपीरियंस रहा है ना, मेजर प्रॉब्लम्स क्या क्या था वहाँ पर, जैसे कि टाइम मैनेजमेंट है ना, टाइम जो है थोड़ा सा आपको लग सकता होगा कि वहाँ पर कम मिला, दस मिनट और होता या पंद्रह मिनट और होता तो और बेहतर लिख पाते, ठीक है। उसके अलावा और क्या कि जो लास्ट क्वेश्चन था हमेशा आपको ऐसा लग सकता है वहाँ पर, ये सब फ्लॉ नहीं है, ये सब है कि मे बी सही ढंग से हो सकता है ज़रूरत से ज़्यादा आप लंबा आंसर लिख रहे होंगे, या फिर मे बी आपका जो स्पीड है राइटिंग का वो धीरे धीमा हो सकता है, ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है वहाँ पर। तो ये सब कुछ इशूज़ है, कॉमन इशूज़ है, ठीक है, जो मुझे लगता है ऐसा कि मेजोरिटी ऑफ द लोगों को जो है सो ये सब प्रॉब्लम आया था वहाँ पर, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन तक आते आते हैंड राइटिंग थोड़ा बिगड़ जाता है, है ना, क्योंकि जल्दी जल्दी लिखना पड़ता है। तो ये सब थोड़ा सा ये ये बिल्कुल एकदम कॉमन ओवरव्यू मैं आपको दे रहा हूँ जो कि मुझे लगा इस एग्ज़ाम में, ठीक है। अगर इंडिविजुअली सब्जेक्ट्स का बात किया जाए तो पेपर में देखिए ऐसा था कि तीन दिन में आपका सारा एग्ज़ाम ओवर हो गया, तो ऑफ कोर्स जो होता है इन बिटवीन पेपर्स जो रिवीजन का टाइम होता है वो नहीं मिल पाया था, तो कहीं ना कहीं इससे भी परफॉर्मेंस प्रभावित होता है। आ, कुछ लोग ऐसा आर्ग्यू कर सकते हैं कि इतना तो पोस्टपोन होता है एग्ज़ाम और इतने दिन पर होता है तो रिवीजन तो चलता रहता है, वो सब अपनी जगह बात ठीक है, उससे डेप्थ ऑफ नॉलेज बनता है, ठीक है। ये सब जब आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, आप पास्ट में कई बार रिवाइज़ किए हुए होते हैं तो आपका डेप्थ ठीक ठाक हो जाता है नॉलेज का, है ना। किसी भी तरह का क्वेश्चन आपके सामने थ्रो किया जाता है तो आप उसमें कुछ ना कुछ ठीक ठाक एक डिसेंट आंसर वहाँ पर लिख कर आ जाते हैं, है ना। एग्जैक्टली भले ही आप रिप्रोड्यूस ना कर पाएँ जो आप घर में सोच कर गए थे वहाँ पर, तो वो चीज़ है, ठीक है, तो उसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन जो कहते हैं कि बिल्कुल आप वो चीज़ पढ़ कर गए जस्ट रिवाइज़ करके और वो आपको वहाँ पर अपियर हो गया एग्ज़ाम में, तो काफ़ी कुछ एक आइडियल आंसर जैसा आप वहाँ पर प्रोड्यूस कर पाते हैं, रिप्रोड्यूस कर पाते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ नहीं हो पाता है जब फटाफट एग्ज़ाम होता है दो तीन दिन के अंदर ही, इतने सारे सब्जेक्ट्स है ना।
फॉर एग्जांपल आप देखिए कि पहले दिन के पेपर को देकर आने के बाद आ, कितना सारा पेपर आपको रिवाइज़ करना पड़ता मुश्किल से चार से छः घंटे के अंदर, है ना। Ancient India, medieval, modern, Jharkhand का हिस्ट्री, उसके बाद ज्योग्राफी का आपका चार पार्ट था, है ना। उसके बाद फिर नेक्स्ट पेपर में आपका पॉलिटी था, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, गुड गवर्नेंस है। तो मतलब प्लेथोरा ऑफ टॉपिक्स और सब्जेक्ट्स जो है आपको वहाँ पर रिवाइज़ करने का, और ऐस, ऐसा सिचुएशन में कुछ भी रिवाइज़ नहीं हो पाता है, ठीक है, उतना हड़बड़ी में। तो ये सब कुछ इशूज़ था वहाँ पर एग्ज़ाम में, है ना। तो ये भी एक बात है। और दूसरा कि कुछ पेपर में क्वेश्चन जो था कुछ ऐसा था कि थोड़ा अनकन्वेंशनल था। स्टूडेंट का एज एन एस्पिरेंट क्या होता है कि थोड़ा सा जो ट्रिकी क्वेश्चन होता है, थोड़ा सा जो टफ क्वेश्चन होता है, उसके पीछे स्टूडेंट्स जो है सो थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देते हैं, है ना। और अगर वो अपियर नहीं हुआ एग्ज़ाम में तो जो इजी क्वेश्चन अगर आ भी रहा है एग्ज़ाम में तो वो वैसा नहीं आप लिख पाते हैं जैसा कि आइडियली आप लिख पाते हैं, ठीक है। तो इजी कुछ क्वेश्चन आया भी तो उसका प्रैक्टिस नहीं था, या मे बी उस पर रिसेंट टाइम्स में आ, आप रिवाइज़ नहीं किए होंगे, किए होंगे पहले पढ़े होंगे, लेकिन रिसेंटली आप उसको नहीं देखे थे, ठीक है। ये केस हुआ मोस्टली आपको साइंस में देखने के लिए मिला, है ना। क्वेश्चन जो है सो देखने से पर्टिकुलरली जो लोग नहीं अपेयर किए हैं तो उनको लग सकता है कि क्वेश्चन तो बहुत आसान पूछा था, लेकिन उसको एग्ज़ाम के कंटेक्स्ट में समझना होगा, है ना। एग्ज़ाम के कंटेक्स्ट में जब आप उसको देखेंगे समझेंगे तो आप पाएंगे कि ये क्वेश्चन तो ईजी है देखने में लग रहा है, लेकिन उसके लिए बत्तीस मार्क्स या चालीस मार्क्स का आंसर लिखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो थोड़ा अनकन्वेंशनल क्वेश्चन था जिसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देना संभव नहीं होता है एक एस्पिरेंट के लिए जस्ट एग्ज़ाम से पहले, है ना। क्योंकि हमारा ध्यान जनरली होता है ज़्यादा पॉपुलर और ट्रिकी क्वेश्चंस की तरफ जो कि आपसे पूछा जा सकता है। तो साइंस और इकोनॉमी में कुछ कुछ ऐसा ही स्थिति था, है ना। इकोनॉमी में डेटा इंटेंसिव रहा होगा डेफिनेटली आपका जो आंसर है, और कुछ हद तक ज्योग्राफी का क्वेश्चन भी अगर देखिएगा तो वहाँ पर आपको to the points exactly question जो है सो सेग्रीगेट करके पूछा गया था कि ये बताइए, ये बताइए, ये बताइए, जैसे कि साइक्लोन वाले क्वेश्चन में है ना, तीन चीज़। वहाँ पर आप साइक्लोन के बारे में भले ही कितना कुछ ना जानते हो, लेकिन आपसे मेन तीन चीज़ ही पूछा जा रहा था। तो पॉइंट ये है कि कई बार थोड़ा सा क्वेश्चन जो है अनकन्वेंशनल तरीका से पूछा जाता है, तो एग्जैक्टली वैसा परफॉर्मेंस नहीं हो पाता है जैसा कि हम सोच करके रखते हैं पहले से, ठीक है। तो ये कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स था जो कि मुझे इस एग्ज़ाम में लगा। और लैंग्वेज का पेपर जो था इंग्लिश का हमारा, वो थोड़ा लेंदी था और थोड़ा सोच करके लिखना पड़ रहा था, ठीक है। थोड़ा सा थॉट प्रोसेस जो था वहाँ पर ज़्यादा चल रहा था। एग्जैक्टली जैसे लास्ट टाइम सिक्स्थ JPSC में आ, बिल्कुल सिलेबस का वर्ड्स ही उठा कर दे दिया था, थोड़ा सा उस टाइप से नहीं था, आ, थोड़ा सा आपको दिमाग लगा करके वहाँ पर सोच सोच कर लिखना पड़ रहा था, तो थोड़ा सा टाइम का कमी लगा वहाँ पर, है ना। पंद्रह बीस मिनट और होता तो जैसे कि और अच्छा हम लिख पाते, कुछ इस तरह से लगा देखने में, है ना।
और थ्योरी पार्ट भरा हुआ था पेपर में, ठीक है। कितना भी आप कन्वेंशन कंटेम्प्रेरी आइडियाज़ जो है आप अपने आंसर में लिख दीजिए, लेकिन थ्योरी का रोल अच्छा खासा था वहाँ पर, ठीक है। जो मेन सब्सटेंस था किसी भी टॉपिक का, पार्टिकुलरली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में देखिए तो थ्योरी का अच्छा खासा रोल था, और पॉलिटी में, है ना। इकॉनमी में भी कुछ क्वेश्चन में थ्योरी का अच्छा खासा रोल था, है ना। जैसे फाइव ईयर प्लान्स हो गया, बजट हो गया, नेशनल इनकम हो गया, तो अच्छा खासा वहाँ पर जो है आपको बुकिश नॉलेज होना चाहिए था। तो यही सब कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स रहा एग्ज़ाम का, ठीक है। और हमारे हिसाब से अगर एक डिसेंट स्कोर का बात करें, देखिए मैं डिसेंट स्कोर का बात इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कट ऑफ प्रेडिक्ट करना आ, हमारे जैसे आ, मतलब जिसके पास सैम्पल स्पेस नहीं है बहुत ज़्यादा, उसके लिए सही हो पाएगा। लेकिन आ, हमने भी एग्ज़ाम दिया तो मुझे ऐसा लगता है कि डिसेंट स्कोर फाइव हंड्रेड के अराउंड जो है एक डिसेंट स्कोर रहेगा, ठीक है। ये in no way cut off नहीं है, ठीक है, ये कट ऑफ नहीं है किसी भी तरह से। कट ऑफ मेरे ख्याल से तो इससे काफ़ी कम ही रहना चाहिए, काफ़ी कम रहना चाहिए। मैं एक डिसेंट स्कोर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। 500 के अराउंड एक अच्छा स्कोर रहेगा। और मुझे ऐसा लगता है कि आपका स्कोर अब सब्जेक्टिव पेपर है, ऑब्जेक्टिव तो है नहीं कि आप गेस कर लेंगे, ठीक है। तो कोशिश कीजिए कि अच्छा सोचिए। एग्ज़ाम मैंने आपको बताया ही क्या कुछ एग्ज़ाम में प्रॉब्लम हुआ है मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आपका थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा कि अगर आपको लग रहा है कि आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप ये मान कर चलिए कि औरों के साथ भी ऐसा हुआ हो, हुआ होगा, है ना। तो ज़्यादा टेंशन लेने का कुछ है नहीं। पीटी का एग्ज़ाम के बाद जैसे आपको सजेस्ट किया जाता है कि आप मेंस का तैयारी कीजिए, उसी तरह कोशिश कीजिए अभी कि आप इंटरव्यू का जो एस्पेक्ट है डिफरेंट, उस पर थोड़ा सा वर्क कीजिए। अच्छा खासा मायने रखता है, ठीक है। पच्चीस तीस मार्क्स का अंतर हो जाता है आपका आ, अच्छा स्कोर और बुरा स्कोर में इंटरव्यू में भी, है ना। तो कोशिश कीजिए कि इंटरव्यू का विभिन्न जो एस्पेक्ट्स है, डायमेंशन है, उस पर काम करने का। बोलने में प्रॉब्लम है तो बोलने का कोशिश कीजिए, फ्रैंक बनिए, अपना आइडियाज़ को अच्छे से प्रेजेंट करने का ये सब जो कला है सीखिए इस दौरान। बहुत ज़्यादा नहीं तो आई अंडरस्टैंड कि दूसरे एग्ज़ाम्स का भी मे भी आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। हो सकता है बीपीएससी का कर रहे होंगे या फिर अगले एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे होंगे, व्हाट, लेकिन थोड़ा सा इस पर एक घंटे समय देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अचानक से रिजल्ट आ जाएगा और तुरंत इंटरव्यू का डेट आ जाएगा तो कुछ भी फिर तैयार करने में नहीं बनेगा, और तुरंत एक दिन में ये सब चीज़ डेवलप नहीं होता, इसलिए अच्छा है कि थोड़ा सा इस पर काम कीजिए, है ना, एक घंटे दो घंटे काम कीजिए। तो हमारा सजेशन आप लोगों के लिए यही रहेगा। और मुझे तो लगता है जितने भी लोग एग्ज़ाम दिए हैं सबको ये करना चाहिए। आ, ये सब नहीं सोचना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम कैसा गया है, ठीक है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव पेपर था, है ना। कोई भी आपको कागज़ पर लिख कर नहीं दे पाएगा कि उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होने वाला है या उसका रिजल्ट बहुत ख़राब होने वाला है। ये लगभग इम्पॉसिबल टास्क है ना कि किसको कैसा मार्क्स इसमें दिया जाएगा। तो अपने आप पे भरोसा रखिए कि आप अच्छा करेंगे एग्ज़ाम में और आपको इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा, तो बेहतर होगा कि आप इसके पीछे थोड़ा सा लगिए और थोड़ा सा ध्यान दीजिए, है ना।
तो ठीक है, फिर इसी नोट के साथ इसको आ, हम यहाँ पर एंड करते हैं इस सेशन को, और उम्मीद है आप लोग भी अपने आने वाले जो भी एग्ज़ाम्स होंगे उसके लिए जी जान से लगे होंगे, ठीक है। कल से हम लोग थोड़ा सा अब एलेवेंथ JPSC के ऊपर काम करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.